जैसा कि आप जानते हैं कि लोगों के बदलते ग्रह की वज़ा से उनके जीवन में भी बदलाव आते रहते हैं ये प्रभाव अच्छा होगा या बुरा ये कुंडली को देखकर ही पता लगाया जा सकता है अब जोतेशियों के मुताबिक ग्रहों के चाल बदलने की वज़ा से एक ऐसा सन्योग बनने जा रहा है जो इन दो राशियों के किस्मत को बदलतेगा इतना ही नहीं इनके जीवन में इस बदलाव से राजियोग भी बन रहा है आपको बता दें कि शनी देव कुंब राशी के लोगों का साथ छोड़ रहे हैं इसलिए अब इन दो राशियों पर शनी देव अपनी किर्पा को बर्साएंगे देखा जाए तो जारतर लोग शनी देव के नाम से ही डर जाते हैं क्योंकि शनी देव को बहुत ही कुरूर देवता के रूप में माना जाता है लेकिन अगर शनी देव किसी से खुस हो जाएं, तो वो उनकी चांदी भी कर देते हैं, आपको बता दें कि शनी देव को न्याय का देवता भी कहा जाता है, आज हम आपको उन दो राश्यों के बारे में बताने जा रहे हैं, जिन पर शनी देव अपने विशेज किर्पा वरसाने जा रहे ह जो इन दो राशियों के किस्मत को बदल देंगे तो चलिए आपको बताते हैं कि आखिर कौन सी है वो दो लखी राशियां पहला मेश रासी आपको बता दे कि सबसे पहले जिन राशी पर शनी देव महरवान होने वाले हैं वो है मेश राशी के लोग, इन राशी के जात्कों के जीवन में राजयोग बन रहा है, इस राशी के लोग इस समय नोपरी कर रहे हैं, तो उनके लिए ये समय बहुत ही शुग रहेगा, घर में सुख का महौल बना रहेगा, आर्थे किस्ति भी मजबूत हो जाएगी, शनी द से सम्मंधित से भी परिशानी दूर हो जाएगी, लेकिन ध्यान रहे कि आप अपने खुशी की वज़ा से किसी और का दिल ना दुखा दें, अगर इन राशी के लोगों के जीवन में कोई भी परिशानी है, तो वो अब खत्म हो जाएगी, लेकिन ध्यान रहे कि इस समय कर दो कर दो कर दो